जुआला मुखी थाना के तहत ग्राम पंचाइद बोहन बाटी के गाम सुकनाल में एक कुए से पुलिस ने विक्ति का शव बरामत किया है। सुचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कबजे में लेकर पुलिस ने विक्ति का शव बरामत किया है। स्थानी लोगों वा उक्त व्यक्ति के परिजनों के बियान भी दरच किये गए है। मौके पुलिस की परारंबिक जाच में सामने आया है कि ये मामला आतमत्या से जुड़ा है। में पुलिस ने इसके आधार पर सी आर पी सी की धारा 174 के तहट मामला दर्च कर आगामी कारवाई शुरू कर दी है। मामले की पुष्टी डीएसपी जौला मुखी तिलक राज ने की है। उन्होंने बताया कि उक्तव्यक्ति बीती रात को अपने घर नहीं आया था। इस बीच जब देर तक वे घर नहीं पहुँचा तो परियोंने इसकी सूचना स्थानी पंचाइट परदान के ध्यान में लाज़ू बताया जा रहा है कि गाहों से गुजर रहे एक व्यक्ति ने उक्तव्यक्ति का शव वीरवार सुभा कुए में पड़ा देखा और इस बा बेटा और बेटी वपत्नी को छोड़ गया है